हेलो दोस्तों मैं दीपक मिस्रा स्वागत करता हूँ अपने यूटूब चैनल वो भयानक के यादों में दोस्तों अगर कहानिय पसंद आ रहे हैं तो लाइक से और कमेंड और सस्क्राइब आवस्च करें दोस्तों हम अंदर स्वास को बड़ावा नहीं देते इन कहानियों को आप सिर्फ मनोरंजन की तौर पर सने बच्चे इन कहानियों से दूर रहें आज की कहानी है अंधी सुरंग जिहा दोस्तों नागेश और दुरगेश दोनों दोस्ते इन्हे नए नए अडवेंचर करने का पहुत ही चीज नहीं होती ये लोगों को नए नए अडवेंचर दिखाते नए नए करतब दिखाते और लोगों से पैसे एड़ते लेकिन कभी कभी कुछ चीजे भारी भी पड़ सकती है इन्होंने ये कभी सोचा भी नहीं था एक पर की बात है नागेश के मामा के काउं से फोन आया कि उनके मामा की तवियत पहुत ही खराब है ये दो निकल पड़े अपने मामा के काउं रास्ते में ये लोग ने इस तल हैवे से जा रहे थे चारो तरब सुन सान रोट और बड़े पड़े पाहार उस समय रात के तक्रिवन क्यारा बच रहे थे इन्होंने तेखा हाइवे क के पास में काभी लंबा एक बोटा पेड़ गिर के पड़ा हुआ है जिसकी पजय से ट्रकों की लेल लगी हुई है चारो तरब गाडिया जाम पड़ी हुई है हारन पे हारन लेकिन एक भी गाड़ी डस से मसना ही हो रही है तबी दुरगेश ने कहा यार इस प्रकार खड़ नहीं रहे तो पहुंच चुक्य अपने मामा की गाओं तब तक तो उनका लोग किरिया करम भी कर देंगे हां है अलै कोई और रास्ता निकाल mould क centrally हार अब कौन सा रास्ता निकालो Whilst यार देख नहीं रहां यहां से नजर एक दूसरी तरब के कच्चे रास्ते पर पड़ी वहां भी एक सुरंग थी अरे ठीक एक सुरंग और भी है हाँ उस जगे पर कोई भी भी भाड नहीं है चल उसी सुरंग से निकल चलती है लेकिन यार वहां कोई है नहीं इसका मतलब यह नहीं कि वह सुरंग उस तरब जाती होगी अरे यार चल यार इतना सोचेगा तो अपना काम कैसे होएगा और डर नाम की चीछ हमारे अंदर तो है नहीं हां वो तो है चल निकल चल और यह दोनों उसी सुरंग के अंदर घुस गए अंदर घुप पंधिरा था गाड़ी के हैट लाइट चल रही थी अरे य जांगे निकले गार इसकाथ कोई रास्ता भी नहीं दखाई दे रहा एच चलता चलता कहीं तो खत्म होएगी कहीं तो यह बाहर निकले घुप और यह गाडिया भागाते रहे इनकी गाड़ी संडाटे में पाते करते कूर सुरंग के अंदर से चली जा रही थी तब यह सुरंग में काम कर रहे हैं यह क्ये कर रहा है यार चल उठर के पूछते हैं इन्होंने कारी रोकी और उतर कर उस मजदूरों के पास पहुचे और पूछा अरे भीया यह इतनी रात के इन्दर आप लोग काम कर रहे हैं अरे आप लोग का घरदवार है की नहीं बाल बच्चे है की नहीं उन्होंने कोई जबाब नहीं दिया तब इन्होंने कहा अरे लगता पागती साथ इतना कहते ही ओन मजदूर रूपी सेटानोंने इनकी तरह मलट कर देखा तो इनके लोग देख खड़े हो गए वैं एक बया पागे इन लोगों की हो सुड़ गए यह लोग वहां से चीत पकार करते हुए फागने लगे अपनी काड़ी छोड़कर सुरंग के अंदर भयान का ठास होने लगा और यह भागते रहे लेकिन कोई भी रास्ता इने नजर नहीं आ रहा था यह चिल्ला रहे कि मुझे बचाओ हमे तभी एक दर्दना खाचा हो गया सुरंग के अंदर एक गहरी खाई जो की दल्दल पानी से फ़री हुई थी उसके अंदर थोनों गिर कहे और इनकी एक दर्दना मवत्व कहे तो यह थी अंदर सुरंग की काने कैसी लगी दोस्तों अच्छी लगी हो तो लाइक शेर कमेंट और सस्क्राइब अवस्करे गुट नाइट